आज भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज का पहला मुकाबला खेला जाना है और यह मुकाबला आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम के राजशेखर स्टेडियम में खेला जाएगा। और इस मैच को अगर आप देखना चाहते हैं तो शाम सात बजे से इस मैच का आनंद ले सकते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बताते चले, बीसीसीआई ने इस मैच के लिए बिल्कुल नई PLAYING 11 जारी की है, जिसमें वर्ल्ड कप में खेल रहे सभी गेंदबाजों और सभी बल्लेबाजों को आराम दिया गया है और उनकी जगह पर एक नई युवा टीम बनाई गई है। और यह युवा टीम बीसीसीआई ने इसलिए भी बनाई है क्योंकि बीसीसीआई साल 2024 में होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की तैयारी करना चाहता है, जिसके लिए उसको एक नई टीम चाहिए और उसके लिए बीसीसीआई ने अभी से तैयारी करना शुरू कर दिया है, क्योंकि यह माना जा रहा है कि आने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में बीसीसीआई बिल्कुल नई टीम बनाना चाहता है, जिसमें सिर्फ धमाकेदार बल्लेबाज और घातक गेंदबाज शामिल किए जाएंगे। और इस सब को देखते हुए बीसीसीआई ने एशियन गेम्स और आईपीएल में धमाल मचाने वाले उन खिलाड़ियों को शामिल किया है जो सिर्फ गगनचुंबी छक्के लगाना जानते हैं और ताबड़तोड़ गेंदबाजी करते हुए भारत की टीम को यह पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज जिताकर वर्ल्ड कप में मिली हार का बदला लेना चाहेंगे। इन पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज में जहां रोहित शर्मा, विराट कोहली, रविंद्र जडेजा, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह जैसे बड़े खिलाड़ियों को भी आराम दिया गया है और उनकी जगह पर एशियन गेम्स और आईपीएल में धमाल मचाने वाले ताबड़तोड़ बल्लेबाजों को शामिल किया गया है। सिर्फ तीन खिलाड़ी ऐसे हैं जो कि वर्ल्ड कप की टीम में शामिल थे और अब आज खेले जाने वाले मैच की PLAYING 11 में भी शामिल होंगे, जिसमें वर्ल्ड कप में खेल रहे विकेटकीपर बल्लेबाज ईशान किशन का नाम सबसे ऊपर है। हालांकि ईशान किशन वर्ल्ड कप के कुछ मैचों में खेलते हुए नजर आए थे, लेकिन बाद में उन्हें सभी मैचों से ड्रॉप कर दिया गया था। शानदार गेंदबाज प्रसिद्ध कृष्णा भी आज खेले जाने वाले मैच की PLAYING 11 में खेलते हुए नजर आने वाले हैं। हालांकि वर्ल्ड कप के किसी भी मैच में प्रसिद्ध कृष्णा को मौका नहीं दिया गया था। आगे बढ़ने से पहले आपको बताते चले, विशाखापट्टनम का राजशेखर स्टेडियम का क्या कहता है मिजाज और क्या है इस स्टेडियम की पिच की रिपोर्ट। सबसे पहले आपको बताते चले, आज तक भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच टी ट्वेंटी फॉर्मेट के छब्बीस मुकाबले खेले गए हैं और इन छब्बीस मुकाबलों में से भारत की टीम ने ऑस्ट्रेलिया के ऊपर पंद्रह मैचों में शानदार जीत दर्ज की है, जबकि ऑस्ट्रेलिया जैसी बड़ी टीम को भी भारत की टीम ने टी ट्वेंटी फॉर्मेट में सिर्फ दस मुकाबले जीतने का ही मौका दिया है, जबकि एक मुकाबला ऐसा रहा है जिसका कोई परिणाम नहीं निकला। आपको यह भी बताते चले कि इन पांच टी ट्वेंटी मैचों की कमान सूर्यकुमार यादव के हाथों में दी गई है। हालांकि बीसीसीआई इस तरह से किसी को कप्तानी नहीं दे सकता, लेकिन बीसीसीआई ने यह सब कुछ इतना बड़ा रिस्क दो हज़ार चौबीस में होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को देखते हुए लिया है। वह सूर्यकुमार यादव को कप्तानी देकर आजमाना चाहते हैं कि वह आने वाले समय में भारत की टीम की कप्तानी करने के लायक है या नहीं। ऐसे तो सूर्यकुमार यादव का प्रदर्शन वर्ल्ड कप में बेहद ही निराशाजनक रहा था, जहां उनके बल्ले से एक फिफ्टी तक भी देखने को नहीं मिली थी। ऐसे में सूर्यकुमार यादव के कंधों पर जिम्मेदारी ज्यादा होगी भारत को पहले टी ट्वेंटी मैच जिताकर ऑस्ट्रेलिया के ऊपर हावी होने का और वर्ल्ड कप में मिली हार के जख्म को भुलाने का।
बात की जाए अगर स्टेडियम की तो इस स्टेडियम पर आज तक टी ट्वेंटी फॉर्मेट के नौ मुकाबले खेले गए हैं और उन नौ मुकाबलों में से पहले बैटिंग करने वाली टीम ने सिर्फ और सिर्फ तीन मुकाबले जीते हैं, जबकि चेस करने वाली टीम ने छह मुकाबले अपने नाम किए हैं, जिससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि यहाँ पर जो भी टीम टॉस जीतेगी वह गेंदबाजी करने का फैसला करेगी, क्योंकि आज तक यहाँ पर यही देखा गया है कि जो भी टीम टॉस जीतती है वह गेंदबाजी करने का फैसला करती है। ऐसे में मैच का रिजल्ट टॉस पर ही डिपेंड करेगा। जो भी टीम टॉस जीतेगी वह लगभग आधा मैच जीत चुकी होगी। बात की जाए अगर इस स्टेडियम के एवरेज स्कोर की तो इस स्टेडियम पर आज तक खेले गए सभी मैचों का पहले बैटिंग करते हुए एवरेज स्कोर 119 रन का है, जबकि चेस करते हुए इस स्टेडियम पर एवरेज स्कोर 108 रन का है। वहीं अगर बात की जाए इस स्टेडियम पर हाईएस्ट स्कोर की तो हाईएस्ट स्कोर इस स्टेडियम का एक सौ उनासी रन है, जो कि भारत की टीम ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ बनाया था। वहीं इस स्टेडियम पर लोवेस्ट स्कोर श्रीलंका की टीम का है, जबकि श्रीलंका की टीम को भारत की टीम ने मात्र बयासी रन पर ही ऑल आउट कर दिया था। वहीं आईपीएल के दौरान इस स्टेडियम पर आज तक तेरह मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम ने छह मुकाबले जीते हैं, जबकि चेस करने वाली टीम ने सात मुकाबले अपने नाम किए हैं। जबकि अगर हाईएस्ट स्कोर की बात की जाए तो आईपीएल के दौरान इस स्टेडियम का हाईएस्ट स्कोर 206 रन है, जो कि मुंबई इंडियंस की टीम ने दिल्ली के खिलाफ बनाया था। तो चलिए अब बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की, क्या रहने वाली है भारत की प्लेइंग इलेवन। सबसे पहले ओपनिंग जोड़ी के रूप में भारत की टीम में तीन बल्लेबाज मौजूद हैं, जिनमें ऋतुराज गायकवाड़, यशस्वी जायसवाल और ईशान किशन का नाम शामिल है। लेकिन ईशान किशन को ओपनिंग के रूप में नहीं खिलाया जाएगा। ईशान किशन को टीम में विकेट कीपर के रूप में जगह दी गई है और ईशान किशन ओपनिंग करते हुए नहीं नजर आने वाले। तो किस नंबर पर वह बल्लेबाजी करेंगे आपको बताएंगे, उसके लिए वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। सबसे पहले ओपनिंग करने के लिए भारत की टीम में यशस्वी जायसवाल और ऋतुराज गायकवाड़ क्रीज पर उतरेंगे, जिसमें ऋतुराज गायकवाड़ को इन पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज में उपकप्तान भी बनाया गया है और उन्हें उपकप्तान भी इसलिए बनाया गया है क्योंकि हाल ही में एशियन गेम्स में ऋतुराज गायकवाड़ ने बेहतरीन कप्तानी और शानदार बल्लेबाजी के दम पर भारत की टीम को गोल्ड मेडल जितवाया था। साथ ही साथ ऋतुराज गायकवाड़ चेन्नई सुपर किंग की ओर से लगातार ओपनिंग करते हुए नजर आ रहे थे। ऋतुराज गायकवाड़ एक कलात्मक बल्लेबाज हैं और वह अपनी कलाइयों के जादू से ही छक्के लगाने की अक्षमता रखते हैं। ऋतुराज गायकवाड़ एक बेहतरीन ओपनर बल्लेबाज हैं। उन्होंने चेन्नई सुपर किंग को कई बड़े स्कोर बनाकर 2022 का खिताब भी जितवाया था। वहीं अगर बात की जाए यशस्वी जायसवाल की तो यशस्वी जायसवाल एक धाकड़ बल्लेबाज हैं। वह ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के साथ साथ बड़े बड़े छक्के लगाना जानते हैं। साथ ही साथ गेंद को बाउंड्री के पार लगातार पहुंचाने की अक्षमता यशस्वी जायसवाल में भरपूर है। यशस्वी जायसवाल ने वेस्टइंडीज के खिलाफ जब अपना टेस्ट मैच डेब्यू किया था तो टेस्ट डेब्यू में ही उन्होंने शानदार शतक लगा दिया था, जिससे उन्होंने अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाया था। और फिर वहीं एशियन गेम्स में उनका सिलेक्शन हुआ तो एशियन गेम्स में भी जाते ही चीन की धरती पर पहला शतक लगाने वाले भारतीय बल्लेबाज भी बन गए थे, जहां उन्होंने एशियन गेम्स में लगातार ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए भारत की टीम को एशियन गेम्स में गोल्ड जिताने में अपनी अहम भूमिका निभाई थी। साथ ही साथ राजस्थान रॉयल्स के लिए भी यशस्वी जायसवाल कई बार कमाल की पारियां खेल चुके हैं।
आईपीएल में उन्होंने राजस्थान के लिए ताबड़तोड़ शतक लगाकर राजस्थान की टीम को कई बार मुसीबतों से उबारा है। उसके बाद एक बार फिर से बल्लेबाजी करने के लिए वेस्टइंडीज के खिलाफ अपना डेब्यू करने वाले और मुंबई इंडियंस में अपनी खास जगह बनाने वाले तिलक वर्मा एक बार फिर से क्रीज पर बल्लेबाजी करने के लिए उतरेंगे। तिलक वर्मा को आने वाले विराट कोहली के रूप में देखा जा रहा है, क्योंकि जिस नंबर पर विराट कोहली भारत की टीम में बैटिंग करते थे उसी नंबर पर तिलक वर्मा को लगातार जगह देकर विराट कोहली के स्थान को भरने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि विराट कोहली अब ज़्यादा लंबे समय तक क्रिकेट नहीं खेलेंगे। ऐसे में बीसीसीआई तिलक वर्मा को तीन नंबर की पोजीशन पर लगातार उतारकर उनके अंदर की अक्षमता पैदा करना चाहती है, जो कि विराट कोहली के अंदर हुआ करती थी। तिलक वर्मा ने वेस्टइंडीज के खिलाफ खेली गई टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले भारतीय बल्लेबाज भी बने थे, जहां उन्होंने कई शानदार पारियां खेलकर भारत की टीम को जीत दिलाई थी। तो साथ ही साथ मुंबई इंडियंस के लिए लगातार खेलते हुए मुंबई इंडियंस को भी कई मैच जिताऊ पारियां खेली थी। उसके बाद नंबर चार पर बैटिंग करने के लिए एक बार फिर से पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज के लिए कप्तान बनाए गए सूर्यकुमार यादव पिच पर उतरेंगे। सूर्यकुमार यादव को टी ट्वेंटी फॉर्मेट का स्पेशलिस्ट बल्लेबाज माना जाता है। अभी तक जितने भी खिलाड़ी भारतीय टीम में खेल रहे हैं, टी ट्वेंटी का स्पेशलिस्ट अगर कोई बल्लेबाज है तो वह सूर्यकुमार यादव ही है। और इन पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज में सूर्यकुमार यादव के कंधों पर जिम्मेदारी भी कुछ ज़्यादा ही रहने वाली है, क्योंकि एक तो उन्हें कप्तान बनाया गया है, दूसरी ओर वह भारत के थ्री सिक्सटी कहे जाते हैं। ए बी डिविलियर्स के बाद अगर दुनिया में कोई थ्री सिक्सटी शॉट लगा सकता है तो वह सूर्यकुमार यादव ही हैं। सूर्यकुमार यादव ने आईपीएल के दौरान और कई इंटरनेशनल मैचों के दौरान भी भारत की टीम को बड़े-बड़े स्कोर बनाने में अपना पूरा योगदान दिया है। सूर्यकुमार यादव एक ऐसे बल्लेबाज हैं जो किसी भी कंडीशन में अगर मैच का पासा पलटने की क्षमता रखते हैं। हाँ, यह बात बिल्कुल सही है कि वह वर्ल्ड कप में अपने आप को साबित नहीं कर पाए थे, लेकिन टी ट्वेंटी फॉर्मेट में उनके जैसा बल्लेबाज वर्ल्ड क्रिकेट में दूसरा नहीं है। उसके बाद नंबर पाँच पर बैटिंग करने के लिए ईशान किशन टीम में विकेटकीपर की भूमिका निभाने के लिए मौजूद रहेंगे। ईशान किशन को नंबर पाँच पर बैटिंग कराया जाएगा, क्योंकि बीसीसीआई चाहता है कि आने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में उनके पास ओपनिंग करने के लिए बहुत से बल्लेबाज मौजूद हैं, लेकिन नंबर पाँच की पोजीशन पर कोई भी एक बेहतरीन बल्लेबाज उनके पास नहीं है। ऐसे में बीसीसीआई ईशान किशन को नंबर पाँच की पोजीशन पर बैटिंग करवाना चाहती है और उनका नंबर पाँच की पोजीशन पर भारत के लिए मैच जितवाना देखते हुए बीसीसीआई उनको देखना चाहती है। और आपको जानकर हैरानी होगी कि घरेलू क्रिकेट में ईशान किशन नंबर पाँच की पोजीशन पर ही बैटिंग किया करते थे। नंबर एक की पोजीशन पर बैटिंग करते हुए उनका जितना शानदार रिकॉर्ड है, उससे कहीं शानदार रिकॉर्ड उनका नंबर पाँच की पोजीशन पर बैटिंग करते हुए भी है। उसके बाद आईपीएल में धमाल मचाने वाले और रातों रात प्रसिद्धि पाने वाले रिंकू सिंह को एक बार फिर से प्लेइंग इलेवन में जगह दी गई है, जहां रिंकू सिंह ने आईपीएल के दौरान यश दयाल के एक ओवर में पांच छक्के लगाकर सभी के दिलों में अपनी जगह बनाई थी। तो साथ ही साथ आयरलैंड के दौरे पर तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज में भी बेहतरीन प्रदर्शन करके अब ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम के सामने इन पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज में भी जगह बनाई है।
ऐसा नहीं है कि रिंकू सिंह ने सिर्फ एक बार ही ऐसा कारनामा किया हो, वह कई बार ऐसे ताबड़तोड़ पारियां खेल चुके हैं और एक बेस्ट फिनिशर की भूमिका निभा चुके हैं। आने वाले समय में उन्हें भारतीय टीम में एक फिनिशर की भूमिका के लिए बीसीसीआई तैयार करना चाहता है और इसीलिए बीसीसीआई उनको नंबर छह पर उतारकर एक बार फिर से रिंकू सिंह को अपनी प्रतिभा को साबित करने का मौका देना चाहती है। जहां रिंकू सिंह ने एशियन गेम्स में भी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की थी, तो साथ ही साथ यूपी प्रीमियर लीग में भी कई शानदार फिफ्टी जड़कर अपनी टीम को जीत दिलाई थी। नंबर सात पर बैटिंग करने के लिए चेन्नई सुपर किंग के लिए ऑलराउंडर की भूमिका निभाने वाले, अपनी गेंदबाजी और बल्लेबाजी से चेन्नई सुपर किंग को 2022 का आईपीएल का खिताब जितवाने वाले शिवम दुबे एक बार फिर से प्लेइंग इलेवन में जगह बनाने में कामयाब हुए हैं। जहां शिवम दुबे ने एशियन गेम्स में अपनी गेंदबाजी के साथ साथ बल्ले से भी कमाल का प्रदर्शन किया था, तो वहीं चेन्नई सुपर किंग के लिए मुश्किल समय में कई बड़ी पारियां खेलकर चेन्नई जैसी टीम को 2022 का आईपीएल का खिताब जिताने में अपनी पूरी भूमिका निभाई थी। शिवम दुबे गगनचुंबी छक्के लगाने के लिए जाने जाते हैं और वह बड़ी बड़ी पारियां खेलते हुए नजर आए थे। ऐसे में नंबर सात की पोजीशन पर बैटिंग करने के लिए बीसीसीआई ने ऑलराउंडर की भूमिका निभाने के लिए उन्हें टीम में जगह दी है। वैसे भी शिवम दुबे में आने वाले समय में युवराज की छवि को देखा जा रहा है। उसके बाद नंबर आठ पर बैटिंग करने के लिए अक्षर पटेल को टीम में जगह दी गई है। हालांकि अक्षर पटेल को वर्ल्ड कप की टीम में भी जगह दी गई थी, लेकिन वर्ल्ड कप के शुरू होने से पहले ही अक्षर पटेल के चोटिल हो जाने के कारण उन्हें वर्ल्ड कप की टीम से बाहर करना पड़ा था, लेकिन इन पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज में उनका चयन किया गया है। अपनी ऑलराउंडर वाली छवि को निभाने के लिए अक्षर पटेल को अपने आप को साबित करना होगा। और वैसे भी अक्षर पटेल का रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बेहद ही बेहतरीन है। अक्षर पटेल अपनी गेंदबाजी और बल्लेबाजी से कितना कमाल दिखाते हैं और क्या वह आने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अपनी जगह बना पाते हैं या नहीं। वहीं बात की जाए अगर गेंदबाजी की, तो गेंदबाजी में तीन तेज तर्रार गेंदबाजों को मौका दिया गया है, जिसमें सबसे पहला नाम अर्शदीप सिंह का है। अर्शदीप सिंह ने आईपीएल के दौरान किंग्स इलेवन पंजाब के लिए कई बेहतरीन स्पेल फेंके हैं और अर्शदीप सिंह अपनी लाइन और लेंथ के साथ साथ सटीक यॉर्कर के लिए जाने जाते हैं। अर्शदीप सिंह एक ऐसे गेंदबाज हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी फॉर्मेट में सबसे तेज पचास विकेट लेने वाले तीसरे भारतीय गेंदबाज भी बने थे। ऐसे में अर्शदीप सिंह के कंधों पर ज़्यादा जिम्मेदारी होगी, क्योंकि अर्शदीप सिंह को शुरुआती और डेथ ओवरों में गेंदबाजी करनी है। ऐसे में शुरुआती और डेथ ओवरों की गेंदबाजी की कमान संभालने के लिए और अपने आप को साबित करने के लिए साथ ही साथ 2024 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अपनी जगह को पक्की करने के लिए अर्शदीप सिंह को एक बेहतरीन गेंदबाज के रूप में उभरना होगा। उनका साथ देने के लिए वर्ल्ड कप में बेंच पर बैठे रहे प्रसिद्ध कृष्णा को एक बार फिर से प्लेइंग इलेवन में जगह दी गई है। प्रसिद्ध कृष्णा एक शानदार गेंदबाज है। महेंद्र सिंह धोनी ने भी प्रसिद्ध कृष्णा के लिए कहा था कि प्रसिद्ध कृष्णा आने वाले समय में भारत के सबसे कामयाब गेंदबाजों के रूप में देखने के लिए मिलेंगे, क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी प्रसिद्ध कृष्णा की लाइन और लेंथ और उनकी सटीक यॉर्कर से इतने प्रभावित हुए थे कि महेंद्र सिंह धोनी ने उनको चेन्नई सुपर किंग की टीम में लेने के लिए भी चयनकर्ताओं को कहा था, लेकिन चेन्नई सुपर किंग से पहले ही उनको दूसरी टीम ने हायर कर लिया था। वहीं बात की जाए अगर तीसरे गेंदबाज की, तो तीसरे गेंदबाज के रूप में मुकेश कुमार का नाम सामने आया है। जी हाँ दोस्तों, मुकेश कुमार ने वेस्टइंडीज के खिलाफ टेस्ट डेब्यू में कमाल का प्रदर्शन दिखाया था। साथ ही साथ एशियन गेम्स में भी उन्होंने अपनी गेंदबाजी का लोहा मनवाते हुए भारत की टीम को गोल्ड जिताने में अपना पूरा योगदान दिया था। और वैसे भी मुकेश कुमार एशियन गेम्स में जहां किफ़ायती गेंदबाजी करने वाले गेंदबाज बने थे, तो साथ ही साथ आईपीएल के दौरान भी सबसे किफ़ायती गेंदबाज साबित हुए थे। तो कुछ इस प्रकार रहने वाली है भारत की प्लेइंग इलेवन। क्रिकेट से जुड़ी तमाम रोचक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।